हाई मैं लक्ष्मी और आप लोगों के बीच में अपनी स्टोरी के साथ याद है मुझे आज की तारी याद है मुझे 2005 की तारी याद है मुझे वो पल वो वक्त जिस वक्त उस लड़के ने मुझसे कहा था मैं उसको पतले में क्या कहा था हाँ मैं तो आपको भाई की तरह समस्ति है आपको भाई मानती है आप मेरे बारे मैं ऐसे मैं उसको बोल के वहां से चली गई फिर क्या था वही इसमें मुझे ना कैसे बोला ना कैसे क्योंकि उसका इगो हटो था क्योंकि ने उसका इगो हट गर था क्योंकि मैं एक लड़की है ने तो ना करी ने सकती थी और बो लड़का ना सुन नहीं सकता था फिर क्या था दस महीं में उसने मुझे मारा पीटा के अंत मिं जो आया उसमें भुखिया और मैं डरी डरी सहमी सहमी लड़की, किसी से कुछ नहीं कह पाई, क्यूटी मेरा भी सपना था, मैं भी उडान परमा थे, सिंगर बनना चाती थी, अपने सपनों को पूरा करना चाती थी, किसी रियालिटी शो में जाना चाती थी, अपने सपनों को जीती थी, मासूम सी एक लड़की, जो खोई-खोई सी रती थी, डान्स कहिना पसंद था, जाना पसंद था, सब, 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 पर एक बेवी, एक ऐसा वग्दा, याद है मुझे बो तारी, निस अप्रे, सब्गान दो थाजा थार था थार था, उस इunिस अप्रेल हुझ को क्या ह eine चान अप्रए था. हाँ शामका वक्त अच और छूम में अच्छाले छाबशन बहर सकता हुझ और में देखता हुझ कि एक message आता है, उस message में लिखा होता है, मैं तुम से प्यार करता हूँ और शादी करना चाहता हूँ मैं छोड़ देती हूँ, कोई responding देती हूँ again उसका message है, मुझे अभी और इसी बज़ाब चाहता हूँ मैं छोड़ देती हूँ, कोई जबाद में देती हूँ फिल, no call, no message hmm, 21st April को मुझे याद है, कि मैं 21st April को अपनी गर्ष दिए और अचानक से मेरा अपनी अपनी अचानक से मेरा अपनी अचानक से मैं देखती हूँ, उसी नंबर को वो call आती हूँ और मुझे लगता है, कि शायर उसकी बहनों ने मुझे फिक से बात करने हूँ hmm मैं फोल उठाती हूँ, आलो लक्षमी तुम कुछ बरना चाहते हूँ, तुम कुछ करना चाहते हूँ हाँ अपने सपनों को पूरा परना चाहते हूँ हाँ अपने मम्नी पापा तो नाम राश्न करना चाहते हूँ जी चलो ठीक कर दो और लक्षमी कुछ नहीं समझ पाती हूँ सुबेश में शान हो जाती है 21st अपरन को लक्षमी को कुछ किसी चीज का असास नहीं होता शान को घर जाती है अगले दी 22nd अपरन हाँ हाँ 22 अपरन 2005 मैं धर से लिपलती है सुबेश वो मेरा पीछा गरता है और मैं अपनी दुनिया में खोड़ जाती हूँ अचानत देखती हूँ वो लड़का और उसके चोटे भाई की गरती है हाँ हाँ एक महिला एक औरत जी वो दोनों मेरा इंतिदार करते हैं फॉलो करते हैं वीयर की बॉटन में पिजाब लागा गिलास लेके आते हैं मैं जैसे ही रोड क्रॉस करती हूँ अचानक से देखती हूँ कि वो भी नोट फ्रॉस करते हैं आगे बढ़ती हूँ अचानक ऐसे करती हूँ अचानक से वो औरत आती है मेरे पास मेरे फेस में हाथ बढ़ती है मेरे जमीन पे हक्ता मारती है और ग्लास में पेस बढ़ती है अपनी स्टोरी को फिर पूरा करूँगी इतनी बात समझ के सुनके जरूर समझे कि आगे क्या हुआ था और आगे क्या हो सकता था फिर मिलूंगी अपनी आगे की स्टोरी के साथ बाई